So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे एनएमडीसी के बारे में, साथ ही एक ऐसी कंपनी की बात करेंगे जिसे यहाँ पर अगर देखें बारह करोड़ का प्रोजेक्ट मिला है। साथ ही गाइस बात होंगी यहाँ पर NHpc में कि यहाँ पर स्टॉक में आपको बिल्कुल साल में दो बार DIVIDEND मिल सकता है। सो गाइस काफ़ी कुछ बातें होंगी, उससे पहले हम देख लें यहाँ पर आज इंडियन मार्केट ने क्या परफॉर्म किया है। सो निफ्टी फिफ्टी की अगर बात की जाए तो निफ्टी फिफ्टी में आज अगर देखें अठारह हज़ार एक सौ पाँच पॉइंट पे यहाँ पर अगर देखें क्लोजिंग हमें मिली है, एक गिरावट के साथ क्लोजिंग आज देखने को मिली है। यहाँ पर अगर देखें निफ्टी फिफ्टी 85.70 गिर चुका है। और वही अगर बात करें गाइस तो सेंसेक्स की अगर बात की जाए तो सेंसेक्स भी आज 293 पॉइंट गिरा है और 60,840 पॉइंट पे इसने क्लोजिंग दी है। और गाइस वही अगर देखें निफ्टी बैंक की अगर बात करें तो निफ्टी बैंक भी 265 पॉइंट यहाँ पर डाउन साइड की ओर गया है। सो यहाँ पर पहले भी हम इन लेवल्स को डिस्कस कर चुके हैं। आज अगर देखें तो इंडियन मार्केट मॉर्निंग में अपसाइड की ओर खुला, तो अपसाइड की ओर खुला बिल्कुल यहाँ पर पहले से ही डिसाइड था, क्योंकि यहाँ पर यूएस मार्केट की अगर बात करें, डाउ जोन्स की अगर बात करें तो यहाँ पर 345 पॉइंट तक इसने यहाँ पर पॉजिटिव रिटर्न्स के साथ क्लोजिंग दी थी। और यहाँ पर बढ़त के पीछे का कारण आपको पता ही है, यहाँ पर उनके जॉबलेस डाटा यहाँ पर सामने आया था और जिसकी वजह से यहाँ पर पॉजिटिव इम्पैक्ट रहा। सो गाइस यहाँ पर मार्केट का ओवरव्यू तो हमने ले लिया, अब बात करते हैं NHpc की। सो गाइस NHPC गवर्नमेंट के बेहतरीन शेयर्स में से एक है और यहाँ पर अगर देखा जाए NHPC लिमिटेड ने आज क्लोजिंग दी है फोर्टी रुपीज़ के प्राइस पे। और पिछले कुछ टाइम से यहाँ पर स्टॉक्स में गिरावट थी, काफ़ी हद तक यहाँ पर NHPC लिमिटेड में हमें गिरावट नजर आई, बट बाद में स्टॉक ने धीरे धीरे यहाँ पर रिकवरी कर ली। तो आज की भी अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर ज़ीरो पॉइंट फिफ्टी रुपीज़ के अराउंड शेयर अगर आप देखोगे तो क्लोजिंग देता हुआ यहाँ पर सॉरी अच्छे रिटर्न्स देता हुआ नजर आया था 1.27% के हिसाब से। मॉर्निंग में अच्छे रिटर्न मिले थे, बट उसके बाद ये डाउन आना स्टार्ट हो गया। लास्ट फाइव डेज़ की अगर बात करूँ तो आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा वॉलेटाइल शेयर हमें देखने को मिला था। यहाँ पर अगर देखिए फोर्टी रुपीज़ के प्राइस तक जाने में इसने यहाँ पर लगभग चार से पाँच दिन लगा दिए और यहाँ पर स्टॉक उनचालीस रुपये से चालीस रुपये तक जाने में इतना दिन लगाया गया, एक ही रुपये तक ये शेयर बढ़ पाया। और वही अगर बात करें लास्ट सिक्स मंथ में स्टॉक ने रिटर्न तो अच्छे दिए। यहाँ पर अगर देखें स्टॉक ने forty six forty five rupees के अराउंड के हाई भी लगाया, बट उसके बाद थोड़ा डाउन आना स्टार्ट हो गया। बट हम बात अभी वेट कर रहे हैं एक ब्रेकआउट का, ब्रेकआउट मिलता है स्टॉक में अच्छा मोमेंटम आएगा। और रिटर्न्स की बात कर ली जाए तो नौ रुपये पंद्रह पैसे तक का यहाँ पर अगर देखें छः महीने में ये रिटर्न दे चुका है twenty nine point sixty six percent के हिसाब से।
सो, अब बात करते हैं स्टॉक में काफ़ी बड़ी यहाँ पर काफ़ी बड़ा गवर्नमेंट का फैसला लिया गया है। उससे पहले देख लेते हैं एक बार एम के ग्लोबल ने भी काफ़ी बेहतरीन यहाँ पर टारगेट्स दिए हैं। यहाँ पर एम के ग्लोबल फाइनेंस ने तो यहाँ पर टारगेट दिया है उन्होंने फिफ्टी वन रुपीज़ का। काफ़ी टाइम पहले टारगेट दिया था तो बिल्कुल गाइस यहाँ पर स्टॉक अभी अच्छे लेवल पे है। उस लेवल पे बाय करते हो तो बिल्कुल आप भी फिफ्टी वन रुपीज़ का टारगेट रख सकते हो। और गाइस वही अगर देखें NHpc ने यहाँ NHpc में एक न्यूज़ है centre to revive hydro project. तो गाइस यहाँ पर सेंटर देखा जाए गवर्नमेंट जो है यहाँ पर एक हाइड्रो प्रोजेक्ट था उसे फिर से ऊपर लाने की कोशिश कर रहा है। यहाँ पर अगर देखें तो जो अरुणाचल प्रदेश है with several hydro power project in Arunachal Pradesh remaining stalled the centre has identified around ten to be taken over state run power developers soon. तो गाइस यहाँ पर अगर देखें तो अरुणाचल प्रदेश में एक हाइड्रो पावर पे काम किया जा रहा था और यहाँ पर अगर देखा जाए उस प्रोजेक्ट को बाद में बंद करना पड़ा और यहाँ पर उस प्रोजेक्ट को बंद करने के बाद जो बड़ी बड़ी कंपनीज थी, जैसे आप मान लो यहाँ पर NHPC हो गई, NEPCO हो गई, CPSC हो गई। सो गाइस ऐसी जो कंपनियाँ हैं इन्होंने अपना काफ़ी ज़्यादा पैसा इसमें लगाया था। और यहाँ पर उसके बाद यहाँ पर अगर देखें ये जो पावर हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स है, Kalai one, Teto one, Teto two, so guys इन यहाँ इन नामों से ये बने थे और यहाँ पर उसको बंद कर दिया गया था। तो अभी गवर्नमेंट का कहना है कि यहाँ पर जो इन कंपनियों का पैसा लगा है उन्हें वापस दिया जाएगा और इस काम को फिर से रिवाइव किया जाएगा, यानी अगर देखिए इस काम को फिर से स्टार्ट करने की कोशिश यहाँ पर हो सकती है। तो गवर्नमेंट का पहला फैसला है और NHpc इसमें इन्वॉल्व है। और बढ़ते आगे, सो NHpc में डिविडेंड की अगर बात करें तो यहाँ पर NHPC हर साल डिविडेंड देता है। एक छोटा सा शेयर है, पहले तो काफ़ी सस्ते में मिल रहा था, अब अगर देखें तो फोर्टी रुपीज़ के अराउंड जा चुका है, बट अभी यहाँ पर एक परफेक्ट लेवल है बाइंग के लिए। और डिविडेंड के मामले में भी इनसे बेहतरीन शेयर आपको नहीं मिलने वाला। यहाँ पर बात करूँ अगर मैं डिविडेंड की तो यहाँ पे हर साल अगर आप देखोगे तो एक से दो बार डिविडेंड तो आपको मिलेगा ही मिलेगा, कंसिस्टेंट डिविडेंड देता है। और यहाँ पर डिविडेंड की बात की जाए तो 2022 में दो दो यहाँ पर दो बार डिविडेंड दे चुका है। यहाँ पर अगर देखें दो रुपये के राउंड के डिविडेंड हो चुके हैं। और 2021 में भी अगर आप देखोगे तो दो बार डिविडेंड हमें यहाँ पर मिल चुके हैं। साथ ही 2020 में भी यहाँ पर दो बार डिविडेंड है, तो यहाँ पर हर साल आपको डिविडेंड मिलेगा। सो गाइस यहाँ पर यही बेनिफिट होता है सस्ते शेयर्स को अगर आप बाय करते हो, चालीस रुपये के अराउंड का ही शेयर है तो उसके ऊपर आपको साल में अगर देखें दो रुपये का डिविडेंड मिल रहा है सिर्फ एक शेयर के ऊपर। सो गाइस अगर यहाँ पर आपके पास इसके दस शेयर हैं तो बिल्कुल आपको बीस रुपये का डिविडेंड मिलेगा। तो आप यहाँ पर अंदाज़ा लगा सकते हो कि क्वांटिटी कितना ज़्यादा मैटर करती है। लेवल्स इंपॉर्टेंट है, लेवल्स यहाँ पर बिल्कुल एक ब्रेकआउट का वेट हम कर रहे हैं काफ़ी टाइम से। यहाँ पर स्टॉक अगर देखें NHPC लिमिटेड अगर देखा जाए, स्टॉक यहाँ से गिरा, यहाँ से गिरा, बिल्कुल यहाँ पर गिरावट रही थी, अपसाइड डाउन मोमेंटम रहे थे। उसके बाद एक ब्रेकआउट शेयर में मिला, ब्रेकआउट के बाद और स्टॉक ऊपर गया था, सस्टेन करके सीधा हाई राइज लगाया, तो यहाँ से साइडवेज जाके ये बिल्कुल नीचे गिरा। और जब हमने इन पॉइंट्स पर ट्रेड लाइन बनाई और यहाँ पर भी हमें सपोर्ट था ही था, तो बिल्कुल उसी लेवल पे हमने क्लियर कर दिया था कि यहाँ से स्टॉक में एक अच्छा मोमेंटम आ सकता है, स्टॉक यहाँ से अच्छे लेवल पर बिल्कुल गेन कर सकता है और वही हमें देखने को मिला भी। स्टॉक यहाँ से अगर देखोगे ऊपर जाता हुआ नज़र आ रहा है। यहाँ पर भी अगर मैं ट्रेड लाइन बना दूँ, देख सकते हो गाइस, इस पर्टिकुलर लेवल पे भी अगर मैं एक ट्रेड लाइन बना दूँ तो स्टॉक में एक ब्रेकआउट यहाँ पर मिल रहा है, आ, मिलता है तो स्टॉक में बिल्कुल forty five forty six rupees के अराउंड ये शेयर इजी तरीके से यहाँ से मोमेंटम बता सकता है। लॉन्ग टर्म में तो हमने देख लिया। अब बात करें पंद्रह मिनट के चार्ट फ्रेम पर, अपसाइड डाउन मोमेंटम है, ब्रेकआउट मिला है तो यही से स्टॉक ऊपर जा रहा है। तो गाइस कल यहाँ पर बिल्कुल पचास से पचास पैसे से एक रुपये तक की बढ़त भी हम देख सकते हैं आने वाले मंडे पे। और बड़े टाइम फ्रेम पर तो जैसे मैंने लेवल आपके साथ शेयर कर ही दिया है, बड़े टाइम फ्रेम पर तो बिल्कुल सपोर्ट लेता हुआ शेयर ऊपर बढ़ रहा है, तो बिल्कुल यहाँ पर अपसाइड डाउन बिल्कुल एक रैली हमें देखने को मिल रही है। यहाँ पर भी अगर एक ट्रेड लाइन बनाए तो बिल्कुल एक सपोर्ट लेता हुआ ही ये शेयर ऊपर जा रहा है। और बड़े टाइम फ्रेम पर तो आप देख ही सकते हो यहाँ पर बिल्कुल डबल बॉटम टाइप पैटर्न है, इस पर्टिकुलर लेवल को ब्रेक कर देता है परफेक्ट वॉल्यूम के साथ, तो अच्छे रिटर्न्स यहाँ पर मिलेंगे ही मिलेंगे। बढ़ते आगे बात करेंगे कल्पतरु पावर ट्रांसमिशन लिमिटेड की। कल्पतरु पावर ट्रांसमिशन की बात की जाए तो five hundred and fifty five rupees के अराउंड का यहाँ पर शेयर अगर देखिए क्लोजिंग दी है पाँच सौ पचपन पॉइंट दस पैसे पे, पाँच रुपये तीस पैसे तक की एक बढ़त बताई है zero point ninety six percent की। और यहाँ पर काफ़ी बड़ा प्रोजेक्ट इन्होंने हासिल किया है, तो बिल्कुल इस शेयर को अपनी वॉच लिस्ट में आप रख लो। यहाँ पर अगर देखिए गाइस तो बारह सौ सैंतालीस करोड़ के अराउंड का यहाँ पर बिल्कुल एक बड़ा प्रोजेक्ट उन्होंने यहाँ पर बैक किया है और गाइस बिल्कुल इसका इम्पैक्ट पड़ सकता है शेयर के ऊपर। सो गाइस काफ़ी कुछ बातें होगी इस पर्टिकुलर वीडियो में इन शेयर्स को लेकर, इस तो वीडियो को यहाँ पर एंड तक देखा आपने। तो गाइस वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और यहाँ पर इन शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले इन शेयर्स का एक बार एनालिसिस कर लेना। Thank you.